Hello dear all soul family, welcome back guys. I hope आप सभी बहुत ज़्यादा खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो स्वागत है आप सभी का sky wings triple two channel के ऊपर। तो आज हम जानेंगे कि आपको हर जगह feather क्यों दिख रहे हैं। आपको हर कलर में हर जगह feather दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं, तो क्यों दिख रहे हैं, आज हम यही जानेंगे। तो गाइज़ इसका मतलब बहुत सारे लोग तो यही बताते हैं, मैंने भी बहुत सारे वीडियो में बताया है कि अगर आप कोई विश मैनिफेस्ट कर रहे हैं और उस टाइम पे आपको feather दिख रहे हैं, इसका मतलब यही होता है कि आपकी विश बहुत अच्छे से मैनिफेस्ट हो रही है। एक और मीनिंग होता है कि अगर आपको feather दिख रहे हैं, इसका मतलब ये है कि डिवाइन एंजल आपसे कनेक्ट हैं। बट यही दो मतलब जान लेना और चुपचाप बैठ जाना कि इसका मतलब सिर्फ यही होता है, ये बहुत गलत बात है। इसके कई सारे मीनिंग होते हैं जो आप लोगों को जाना बेहद ही ज़रूरी है। जैसे कि अगर आप कोई विश मैनिफेस्ट कर रहे हैं और उस टाइम पे आपको बहुत सारे feather दिख रहे हैं, अनएक्सपेक्टेड जगह पे दिख रहे हैं, जैसे कि आपके बेडरूम में दिख रहे हैं, पूजा रूम में दिख रहे हैं, गैलरी में दिख रहे हैं, आप कहीं भी जा रहे हैं, आपके दरवाजे पे दिख रहे हैं, हर कलर में दिख रहे हैं, तो इसका मीनिंग क्या होता है? तो सबसे पहले तो जान लेते हैं कि इसका मीनिंग आप पे आ, क्या असर करता है, आपको पर्टिकुलर क्यों दिख रहा है। अगर आप कोई विश मैनिफेस्ट नहीं कर रहे हैं तो फिर क्यों आपको दिख रहा है? तो गाइस इसका मतलब यही है कि अगर आपने कोई थॉट अपने दिमाग में बैठा लिया है या फिर किसी ने आपके साथ गलत किया है और आपने उसको माफ़ नहीं किया, अपने मन में बैठा लिया है, तो आपको उसे माफ़ करने की ज़रूरत है और आगे बढ़िए, let go कीजिए। अगर कोई भी बात, कोई भी कैसी भी बात आप अपने मन में बैठा लिए, दिमाग में बैठा लिए हैं, तो उस बात को, उस थॉट को अपने दिमाग से जल्द से जल्द निकाल दीजिए। यही डिवाइन आपसे कहना चाहते हैं, इसीलिए आपको बहुत सारे feather दिखा के, कई बार ऐसा होता है कि हमें कुछ समझ नहीं आ रहा होता है, उस टाइम पे feather हमें गाइड करने के लिए दिखते हैं कि आपको ये काम करना है अभी, और जो हम लोग समझ नहीं पाते हैं। ऐसे ही आप उन उस इंसान को माफ़ करते हैं या अपने मन से, अपने दिलो दिमाग से वो थॉट्स, निगेटिविटी निकालते हैं और ख़ुद को एकदम लाइट करते हैं, तो डिवाइन आपसे खुश हो जाते हैं, वैसे भी कनेक्ट रहते हैं और बहुत ज़्यादा आप खुद को फ्री महसूस करते हैं। आप एक बार हर कुछ अपने दिमाग से निकाल के देखिए, एकदम लाइट हो जाइए।
उसी तरह से बिल्कुल होता है आपके विश के साथ। अगर आप कोई विश मैनिफेस्ट कर रहे हैं, अगर आपने प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है या फिर आप डन करने वाले हैं, उस टाइम को बहुत ज़्यादा आपको feather दिख रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि feather कैसे उड़ता हुआ ज़मीन पे गिरता है। वैसे ही आपको अपनी जो भी अपने affirmation बनाई है या जो भी आप विश मैनिफेस्ट कर रहे हो, उस प्रोसेस को करके और भूल जाना है, let go कर देना है। अगर आप उस चीज़ को दिन भर पकड़ के सोचते रहेंगे दिमाग में कि मैंने ये करा है, ये करा है, मेरा ये विश पूरा होने वाला है, पूरी होने वाली है, तो आपकी कोई भी विश पूरी नहीं होगी, क्योंकि किसी भी चीज़ को पकड़ के रखना बहुत गलत बात है। आप किसी बर्ड्स को पकड़ के अगर पिंजरे में कैद कर देते हैं तो क्या वो खुश होगा? बिल्कुल नहीं होगा। उसी तरह से हमारी विश होती है। विश को अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो बस जितना टाइम आप कर रहे हैं, अगर आप ritual कर रहे हैं, कोई affirmation वाली technique कर रहे हैं या फिर water technique कर रहे हैं, आपको जब कर रहे हैं तभी तक उसके बारे में सोचना है और फुल फेथ के साथ सोचना है कि आप जो जो चीज़ मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो प्रेजेंट में सोचना है कि हो चुका है। अगर आप सोच रहे हैं कि मेरी शादी हो जाए तो आपको सोचना है कि मेरी शादी उस इंसान से हो चुकी है। अगर आप सोच रहे हैं कि मेरा बिजनेस बहुत बढ़िया चले तो आपको सोचना है कि मैं एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन या वुमेन हूँ, ऐसे आपको सोचना है। अगर आपको ये मैनिफेस्ट करना है कि आप बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं, ब्यूटीफुल हैं, तो आपको सोचना यही है कि आप बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं, आप बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल हैं। और बस जब आप अपना विश मैनिफेस्ट कर रहे हैं, technique कर रहे हैं, उतने देर ही आपको ये सारी चीज़ें सोचनी है। उसके बाद आपको let go कर देना है, फिर नेक्स्ट डे करना है। आपको feather दिखा के angel यही इंडिकेट कर रही हैं कि आप अपने विश को पकड़ के रखे हो, उसको फ्री छोड़िए, उड़ने दीजिए, ताकि वो उड़ते उड़ते डिवाइन को जाके आपका मैसेज बताए और जल्द से जल्द आपका विश मैनिफेस्ट हो जाए। तो गाइस, यही इसका मीनिंग होता है कि आप जो भी कर रहे हो वो फ्री होके करो, ऐसे कोई भी चीज़ पकड़ के रखना बिल्कुल सही नहीं है। तो फ्री हो जाइए और अपने विश को भी फ्री कीजिए। अगर आप और कुछ जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कर दीजिएगा, मैं उसकी कोशिश करूँगी कि जल्द से जल्द आंसर कर सकूँ। मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ स्काई विंग्स channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।